जय माता दी दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है घर में रखी हल्दी किस प्रकार से आपकी समस्याओं का समाधान करती है। हल्दी जो कि गुरु ग्रह का नेतृत्व करती है तथा जीवन के हर क्षेत्र से लेकर खान पान तथा धार्मिक कार्यों में प्रयोग में की जाती है। हल्दी को जो है हम मसाले के तौर पर भी अपने घर में यूज़ करते हैं तथा जो लोग खाने में रंग को पसंद करते हैं तब भी वो कई जगह केसर की जगह जो है हल्दी का उपयोग करते हैं। परंतु क्या आप जानते हैं हल्दी ना केवल आपके स्वास्थ्य के लिए परंतु आपके जीवन के कई समस्याओं के समाधान में उपयोगी होती है। आप सभी जानते होंगे कि एक हल्दी वाली गांठ होती है जो कि बाज़ार में आसानी से मिलती है तथा माता लक्ष्मी और जो है श्री गणेश की बहुत प्रिय होती है। अगर आपके जीवन में आपको व्यापार में समस्याएं आ रही हैं या आपके जीवन में गुरु ग्रह को लेकर समस्याएं आ रही हैं, पढ़ाई में अगर समस्याएं आ रही है, तो ये हल्दी की गांठ जो है आपके जीवन में कई प्रकार से आपको मुक्ति दिला सकती है। सबसे पहले तो बता देते हैं कि अगर आप आ, को ज्योतिष के माध्यम से बताया जाता है कि आप पुखराज धारण करें और कई कन्याओं को कहा जाता है कि विवाह के लिए वो जो है पुखराज को धारण करें, परंतु अगर आप पुखराज धारण नहीं कर पाते हैं तो जो गांठ वाली हल्दी होती है, साबुत हल्दी होती है, उसे पीले धागे में आप अपनी बाजू या गले में पहन सकते हैं। गुरुवार को सुबह सवेरे का जो समय होता है आठ बजे से पहले का राहु काल आप देख लें, राहु काल में आपको नहीं पहननी है। उसके अलावा आप कभी भी जो है आठ बजे से पहले से धारण कर सकते हैं। ये पुखराज रत्न की तरह ही काम करती है तथा जातक को बृहस्पति से मिलने वाले जितने लाभ होते हैं वो सभी ये लाभ भी दिला देती है। अगर हल्दी धारण करने का मन बना रहे हैं तो केवल गुरुवार के दिन धारण करें और आप जो है इसे शुक्ल पक्ष के समय पर धारण करें। वहीं ये जो साबुत हल्दी होती है आप अपने व्यापार स्थल पर अपने गल्लक जो होती है वहाँ पे रख सकते हैं, जहाँ पर धन रखते हैं घर में भी वहाँ रख सकते हैं, ईशान कोण में या उत्तर का जो कोना होता है जो लक्ष्मी जी का मार्ग कहा जाता है धन का, वहाँ पर आप एक मिट्टी के बर्तन में जो है साबुत हल्दी की गांठें तथा कुछ सिक्के रखकर ढक्कन लगाकर रख दीजिए। तो इससे क्या होगा, आपके जीवन में जो है आ, माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि आपको प्राप्त होने लगेगी। वहीं जो पिसी हुई हल्दी होती है जो आम घरों में प्राप्त होती है तथा इस पिसी हुई हल्दी से जो है बहुत सारे पूजा के काम किए जाते हैं। जो हमारे आसपास की पॉजिटिव एनर्जीज है उनको अपने घर में बुलाया जाता है। अगर आप हल्दी का स्वास्तिक अपने घर के मुख्य द्वार पर बना लेते हैं तो आपके जीवन में जो है कभी भी नेगेटिव एनर्जीज घर के अंदर प्रवेश नहीं करती है। वहीं माता लक्ष्मी के श्री चरण जो है आपके घर में सदैव रहते हैं और उनका आशीर्वाद सदा बना रहता है। अगर किसी व्यक्ति को पेट संबंधी कोई बीमारी है या बीमारी से मुक्ति पाने के लिए पिसी हुई हल्दी का दान कर सकते हैं। यहाँ पर ये दान जो है कैंसर से ग्रस्त रोगियों के लिए भी बताया गया है कुंडली के हिसाब से या आप कह सकते हैं ज्योतिष के हिसाब से। अगर वो पिसी हुई हल्दी का दान करते हैं तो कहीं ना कहीं उनको ज्योतिष के क्षेत्र से भी जो है आ, आ, समाधान प्राप्त होते तथा पिसी हुई हल्दी जो है उनके ग्रहों को शांत करने लगती है। साथ ही प्रतिदिन सुबह अगर पिसी हुई हल्दी का तिलक लगाकर घर से बाहर निकलते हैं या फिर अपनी वाणी पर केवल तिलक लगा रहे हैं तो वाणी की शक्ति में बढ़ाव आता है। लोग जो है आपकी ओर खिंचाव महसूस करते हैं। आप अगर पढ़ाई के क्षेत्र में हैं, आप अध्यापक हैं या किसी को ज्ञान देते हैं, तब आपको ज़रूर ही अपने जो आ, माथा होता है या मस्तक होता है वहाँ पे पिसी हुई हल्दी का तिलक ज़रूर लगाना चाहिए और आप ये पूजा करते समय या सुबह सवेरे स्नान करने के बाद कर सकते हैं। आप अगर अपने कार्यों की संपन्नता चाहते हैं तो सुबह सूर्य को हल्दी मिले जल से अर्घ देना चाहिए, परंतु ये मैं कहूँगी कि हल्दी मिला जो जल होता है ये किसी ज्योतिष की सलाह के बाद दे। आप निर्मल जल अगर सूर्य को देते हैं तब भी आपके कार्यों में गति आती है। वहीं श्री गणेश जी को अगर हल्दी की गांठ अर्पित करते हैं तब भी आपके जीवन में जो है धन के मार्ग खुलने लगते हैं। अब यहाँ पर अगर आप विवाह से संबंधित कोई समस्या को झेल रहे हैं या विवाह नहीं हो रहा है तो आप जो है एक माह तक एक प्रयोग कर कर देखें, आपकी विवाह की जो समस्या है वो दूर हो जाएंगी। चुटकी भर हल्दी जो है स्नान के पानी में मिलाकर उससे स्नान करना चालू कर दीजिए। सभी कन्याओं के लिए विशेष तौर पर ये लाभकारी है और जो संतान प्राप्ति चाहती हैं कन्याएं, जिनका विवाह हो चुका है, बहुत साल हो गए परंतु संतान का सुख नहीं मिल रहा है, वो भी ये कार्य करें, उन्हें पति प्रेम भी मिलेगा, संतान का सुख भी मिलेगा। साथ ही साथ जो कंवारी कन्याएं हैं वो अगर विवाह चाह रही हैं कि आने वाले समय में उन्हें संपन्न परिवार मिले और एक अच्छे परिवार में उनका विवाह हो, तब भी वो ये कार्य करें, उनके जो बृहस्पति देव हैं उनकी कृपा दृष्टि प्राप्त होगी तथा विवाह बंधन बहुत संपन्न परिवार में बंधेंगे। वहीं अगर कोई व्यक्ति निरंतर बीमार चल रहा है तो शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार को आटे के दो पेड़े बनाकर उसमें जो है गीली चने की दाल के साथ गुड़ और थोड़ी पिसी हुई काली हल्दी जो होती है उसे दबाकर रोगी के ऊपर से अगर सात बार उतार कर आप कहीं पेड़ किनारे रख देते हैं, किसी गाय को खिला देते हैं, तब भी आपको जो है इसके लाभ प्राप्त होंगे। पिसी हुई हल्दी जो है बहुत सारी हमारी धन की समस्याओं को समाधान करती है। साथ ही साथ अगर डेली कोई व्यापारी जो व्यापार चला रहा है, लोग उसके निरंतर संपर्क में आते हैं, व्यापार को बढ़ाना चाहते हैं, तो उन्हें अपने हथेली में जो है हल्दी का तिलक ज़रूर करना चाहिए, जिससे उनके वाइब्रेशन जो है बहुत पॉजिटिव हो, साथ ही साथ उनके व्यापार में जो है वृद्धि होने लगे। तो आशा है आज का ये हल्दी का वीडियो जो है आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यही विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।